पुलीस को सच नहीं बताते, इसलिए उपलब्द साक्षियों के आधार पर जो CCTV फुटेज करली कलब से लिए गए, उनके आधार पर देखा गया के एलेस्द सुधीर सांगवान और उसका एसोसियेट सुखविंदर सिंग, डिसीस्ट के साथ में कलब में पार्टी एंग कर रहे हैं, और एक वीडियो से जाहिर होता है कि उसको एक सबस्तांस, फोर्सफुली विक्टिम को वन आप दे एक्क्यूस पिला रहा है, जब उसको इस तथ्वे से कन्फरेंट कराया गया, तो सुखविंदर और सुधीर सांगवान ने पुलीस के सामने कन्फेस किया, कि उन्होंने इंटेंशनली एक्क्यूस को लिक्विड में कोई अबनाक्सियस केमिकल मिला करके पिलाया, जिसके बाद विक्विडिम अपने सेल्फ में नहीं रह पाई, फिर उसको संभाला जाता है, और दूसरे शॉट में भी दिया, देखा के उसको लिक्विड में कुछ पिलाया जा रहा है, करीब साड़े चार बजे जब वो अपने आपको संभालने में नाकाम रही, तो मुल्जिम विक्टिम को बाथरूम टॉलेट की तरफ लेके जाता है, और फिर वहां करीब दो घंटे वो रहते हैं टॉलेट में, जिसका explanation अभी तक accused ने नहीं दिया है, अब चूंकि custodial interrogation किया जाएगा, उससे वो क्या चीज पिलाया है, कहां पर उसने फैका है, यह सब बात की बाते हैं।